देखे दर आपको पैलोग्राम दिया है तो सबसे पहरी चीज़ हम एक पैलोग्राम बना लें देखे इसे हम A, B, C, D आप सबसे पहरी चीज़ पैलोग्राम बना रहा है तो उसमें जो पैलोग्राम होती है इसका मतलब है हम यहां से कहना चाहता है कि A, B साइट जो है वो पैलल है आपका B, C के और जो A, D साइट है वो पैलल होगा आपका B, C साइट के तो अब हम देखें हमने एका A, B और D, C पैलल है तो हम कहते हैं पैलल वेक्टर कौन से होता है जिनकी डारेक्शन सेम होनी चाहिए अब डारेक्शन सेम होना चाहिए इसका मतलब है यदि मैं A, B की डारेक्शन इस एरो के तुरू बताओ इस डारेक्शन में तो इसका मतलब है D, C, B डारेक्शन कैसा होगा ऐसा ही होना चाहिए यदि मैं इसकी डारेक्शन को चेंज करता हूँ तो ये आपोसित वेक्टर हो जाएगे और हमें बताना है कि ये दोनों कैसा है पैललल है इसी टाइप से A, D के लिए मैंने डारेक्शन फिस कर रहा A, D तो इसके पैललल B, C है तो इसका भी डारेक्शन हो जाएगा आपका क्या बाला अब देखे यहाँ पर हमें जो पूफ करना है वो क्या है A, L प्लस A, M मैं यहाँ से A, L वेक्टर प्लस A, M वेक्टर की value find करना चाहता हूँ देखे A, L पता करें A, L वेक्टर आप यहाँ पर क्या दिया गया है जो L पॉइंट है और M पॉइंट है वो midpoints है B, C और C, D के लिए तो B, C का midpoint हो गया है यहाँ पर L, R, C, D C, D के लिए यहाँ पर midpoint है आपका M आपको A, L वेक्टर चाहिए न A, L वेक्टर कैसे मिलेगा जब हम इस A वेक्टर को L वेक्टर से जोइन करें और एक चीज़ का ध्यान लगए मिशेश A, L, मतलब वेक्टर जो है वो हमारा कहा A, 2, L है मतलब arrow की जो direction होगी वो A, 2, L है तो हम क्या करें सबसे पहले A को L से जोइन करें और इसकी direction है L तो यदि मैं इस वाले triangle में triangle law लगाने जाऊं तो बताओ मुझे मैं ऐसा कह सकता हूं कि A, B की direction ये है ये B, L की direction है और ये उसके opposite होना था तो ये उसके opposite है भी तो हम यहादी triangle law लगाने तो क्या हम यहाँ से ऐसा कह सकते है जो A, L vector है वो हो जाएगा हमारे लिए A, B vector plus B, L vector triangle law के थूँ देखे इस triangle को बस देखो ये direction और ये direction support कर रहा है ये इसका opposite कर रहा है तो इसका मतलब है कि इन दोनों का sum जोगा जो हम यहाँ से पता करना चाहते है दूसरा vector वो है हमारा A, M vector अब A, M vector क्या होगा फिर से हम कहेंगे vector from A to M अब direction फिर से क्या होगी A to M तो हम इस A को join करें M point से तो ये direction है अब देखे DC के direction हम decide कर चुके है तो DM का direction भी होगा तो हमने यहाँ से का अब इस वाले में यह दि मैं triangle लो लगाने जाऊं तो यहाँ कर मैं triangle होगे cutting कहा सकता हूँ A, M vector equals to हो जाएगा देखे A, M vector अब इस triangle में A, D और D, M जो है वो support कर रहे है direction को और A, M जो है उसका oppose कर रहा तो A, M equal to होगा A, D plus D, M vector इन जोनों की value हम यहाँ रख देते हैं तो हमें का A, L plus A, M हमें पता करना था A, L equal to होगा A, B plus D, L plus A, M की जोगे रख सकते हैं A, D plus D, M अब सोचें कभी भी problems को करने चाहें तो ज़राँ एक बार यह दियान रखें recording हम step लेते हैं, यहाँ पर हमें जो value proof करना है वो क्या है, equal to k times of A, C मतलब मुझे A, C vector चाहिए ज़राँ हम एक बार सोचें, A, C vector होगा क्या यहाँ पर यहीं मैं A, C vector की बात करने जाओ तो A, C vector जो है इस A, C vector का मैं यहाँ से लिख सकता हूँ A, C vector equal to A, B vector plus B, C vector A, B vector plus B, C vector देखें आप दोनों चीज लिख सकता है A, C vector equal to A, B vector plus B, C vector कह सकता है या फिर A, D vector plus B, C vector equal to भी हम A, C vector कह सकता है अब सुनिए हमने कहा A, C जो है वो A, B और B, C की terms में आएगा A, B plus B, C इसका मतलब है यहाँ पर इस equation को मैं किस में convert करना चाहूँगा A, B और B, C की terms में तो यहाँ पर जो आपको दूसरे terms दिख रहे है B, L और A, D उससे अटा दीजे देखे A, B तो हमें चाहिए है तो आम इसको A, B को A, B रहने दे plus आपको B, C चाहिए था और B, C हमें यहाँ पर नहीं दिख रहा है अब देखे, B, C कैसे लेक्या है यदि हम B, C साइट को लाना चाहते है तो हम क्या कह सकते है देखे, यह जो B, L साइट है क्या इस B, L को मैं लिख सकता हूँ यहाँ से B, C by 2 देखे, हमने यह कहा यह B, L, B, C है पूरा और L जो था, उसका midpoint जा तो हम कह सकते है B, L, E, C by 2 तो यहाँ से मैंने इसे लिख दिया B, C by 2 plus इस A, D को मैं A, D को आटाना चाहता हूँ और मुझे answer किसमें चाहिए A, B और B, C में तो देखो, यह जो A, D है क्या, यह A, D इसके parallel vector है और equal vector भी है तो मैं इस A, D के जगे पे मैं लिख सकता हूँ B, C vector तो मैं इस A, D को change करता हूँ यहाँ पे B, C vector से plus D, M अब D, M को भी मुझे हटाना है या तो मैं A, B में convert करूँँगा या, D, C में अब देखे यहाँ से यही मैं D, M की बात करने जाओ तो D, M जो है वो D, C का main point है तो मैं इसे लिख सकता हूँ D, C by 2 अब देखे यहाँ में मिला मुझे A, B vector plus D, C by 2 plus D, C तो यह हो गया 3 by 2 D, C vector plus अब देखे यह जो D, C है जो D, C vector है वो vector A, B के parallel है और equal vector होगा तो इस D, C की जगा है मैं A, B लिख सकता हूँ यहाँ से तो मैं इसे लिख दिया A, B by 2 तो A, B plus A, B by 2 तो finally मुझे मिल रहा है यहाँ से 3 by 2 A, B plus यहाँ से 3 by 2 B, C हम 3 by 2 common ले ले तो हमें bracket में मिलता है A, B plus B, C और इस A, B plus B, C को मैं यहाँ से कह सकता हूँ इसे हम equation 1 बोल दे तो from equation 1 हम कह सकता है कि जो हमारा A, L plus B, N की value आ रही थी यहाँ से वो हो गया 3 by 2 A, C और इसी चीज़ को यहाँ से compare कर ले तो हमें answer मिलता है C by 2 तो हमारा answer है